अभड़ वात नुपन अने वर्ष सामाज एक श्यत्रा मदे समासिवा सवाणी अने वर्ष केली अच्छास विद्यमाणा तुन ऐसनला चयांकल कोड़न सबने सेंफालन अंगी मोफद करोण दिले गेल अब नदे टीम साइवीज़ एए 40 प्लस टीम आपलेले बिडेंथे आपन लवगर्या करन सम्नेल डिकल सुरुबाज जालेली आँ है जावया आपन एक्जिबीशन माच कोड़े ने सम्मोल चंक कक्षा मदन आपन अवाज है कुए कुनाल जी दाते सरांज सा धन्यवाद थैक्यू सो मच थैक्यू सो मच 40 प्लस टीम का भी सथकार यहां पर जारी रहेगा लेकिन लेकिन मैंच की तरफ आपको लिए चलते हैं एक तरफ है मुम्रा तो एक तरफ है ठाने ग्रामिन पहली गेन पर बड़ा हिट आया है अयूप शेक के बल्ले से गेन जाती हुई डीप का ओकॉर्नर रीजन में स्टार आफ कासर वर्डवली अयूप शेक उनका साथ देते हुए इस वक्त प्रिते जोशी तोनों ही डेंजर बैट्समेन हैं दोनों ही खातक बल्लेबाज हैं दोनों ही शांदार बल्लेबाज हैं पटिप्लस ओला टीम इस वक्त स्वागत और सबकार जरूर करी है रमशेट ठाकूर सहब का कि उन्होंने बहुत ही बडिया टूर्नामेंट और बहुत ही शांदा टूर्नामेंट और्गनाइस च्याए उसके लिए उन्हें डेट सारी शुपकामना है प्रिटेश जोशी इस गौन ओहो सन्नाट अचा गया है पहली बड़ी विकेट जरूर गिरी है धाने ग्रामिन की सर्वात्मोठी विकेट राउंड विकेट ने बॉल पढ़ला नंतर तोड़सा आत्मदे आला तेला मिल विकेट चावरून खेयनायाँस प्रेत्नों ता प्रिटेश सानी प्रिटेश जेल दिते अम्रेश ने टिपला ने विकेट प्राप्त केले पहिलांच ओवर मदे गुलं बिलकुल इस वक्त ये बड़ा जटका लगा है नियो बैटर के रूप में इस वक्त ताबरतूप चैन किया गया है नरेंद्र भारती नौडी प्यार से इनन नौडी कहा जाता है अयूब और नौडी की जोड़ी क्या विक्टो के बीच में कमाल करेगी धमाल करेगी किस तर प्रूरी क्योंकि दोनों ही बैटर्स की अगर बात करें तो इतिहास के पन्नों में इनका नाम सुने रेक्षरों में लिखा गया है एक तरफ है स्टार ओफ कासर वड़ोली प्राउड ओफ कासर वड़ोली अयूब शेक नौडी नौडी नौड़ी के रूप में आये हैं इस प्रेज के सामने से थोड़ा साथ आपको जगा खाली करनी प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट रहेगी आप लोग जो दर्शक हमारे हैं पर्दे के पीछे आजए प्लीज आप लोगों से बिनंती पर्दे के पीछे आजए क्योंकि ये खिलाडी जोश में खेल रहे हैं ये वड़ोली का विकेट गिरा है प्रिटेज जोशी का शुन के आकड़े पर गिरा फिर उसके बाद दूसरा जटका आट रन उपर लगा याने सलमान ने बहुत अच्छा कमबैक किया है ऐसा हम देख सकते हैं पांज गेंदों में एक बड़ा हिट लगने के बाद जो वापसी की है सलमान ने वो रही चुना गए इस वक्त देखिए ताबर तो चुना गया है इस वक्त भाया को भाया पाटिल को आमंदित क्या गया है बिल्कुल वागपिल की ओर से बिलॉँँ करने वाला ये खिलारी कम समय में जादा नाम कमाने वाला ये खिलाडी भाया पाटेल लेकिन लाजवाब गेनबाजी अब तलक के यहाँ पर देखने मिली है पाँच गेंदों में महज आट रन देकर दो बड़े विकेट अपने नाम की है गेनबाज सलमान ने और इस शेतर में जरूर ये पहली बार एक एकजिबिशन ऐसा मैच रखा गया है कि एक तरफ मुम्रा से बिलॉंग करने वाले सबी सितारे हैं तो दूसरी तरफ गोडबंदर शेतर के ये स्टार कास्ट टीम दोनों ही टीमों के बीच चलता हुआ ये एक्जिबिशन का महा मुकाबला एक तरफ हम देख सकते हैं जावेद कूरेशी जैसे स्टार के लाड़ी है उसी तरीके से आसिफ खान बंटी जैसे स्टार है साथी साथ अगर देखा जाए टीम गोडबंदर शेतर से बिलॉंग करने वाली ठाने ग्रामीन का तो बिल्कुल एक तरफ आपको अयूप शेक तो दूसरी तरफ प्रिथेज जोशी इस बार ये आउट अप दो ओस्टम थी टपा थोड़ा सा शॉट पीच रखा था गेंद का काफी जादा कट होती हुई अंपायर का इशारा था हुआ वाइड बॉल अतरीक रनों में एक रन जरू शुमार होता हुआ रनों की रन संक्या में थोड़ा सा बदला आओ आपको जरू देखने मिलेगा स्कोर बोर्ट पर स्कोर इस वक्त दरिशाता हुआ नौरं दो विक्टो के नुकसान के बाद आप देख रहे हैं श्री राम फाउंडेशन प्रेजेंट नमो चशक भव्य आयोजन भव्य नयोजन नाइट की ये बड़ी प्रतियोगी दा और इस वक्त ठाने वर्सेज मुम्रा इस बार ये तेज तर रायर गेंड करने की चाहत फिर से एक बार चूकते हुए नजरा आए टपपा फिर से खराब था अंपायर हमारी तरफ मुरते हुए और इस गेंड को वाइड गोशित करते हुए ऑफकटर गेंड करना चाहा रहे है प्रोपर टपा नहीं मिल पा रहा है ओफकटर लेप्टी बैटर साथी पढ़ला नंतर लेकटर होते है बाहर निकतो है तेचा साथी एक स्लिप तैना ठेवली है तेचा मोड़ी तोड़ी शी फ्लाइट द्यावी लागे लागे लाइन खराब होती नेक्स बॉल लेकरता यार फिरसे एक बार सलमान इस बार देखे कट करना चाहा रहे थे एक और वाइड बैक टू बैक तीन गेंदे वाइड के रूप में यहाँ पर जरूर गिरी है सलमान को इस वक तक कुछ न कुछ कानमंत्र दिया जा रहा है जाविद कुरेश ही जोके टीन कैप्टन है उनके माध्यम से जाविद हेची ते सांगत असल की ठीक है वाइड बॉल जाले तरी सालतिल परन दो एक स्लिप आपन तैना ठेवले ही जी प्लानिंग है ही जी स्ट्राटेजी आहे ही जी रन नीती आपन आकले लेती योग जया है त्यास टप्पे और तुला बॉल टाका वला गेल थोड़ी चा रहे हैं लास्ट बॉल के लिए इसी बीच ये गेंद ओ वाट डिलेवरी दिस इस बीटिफुल एंड सक्सेस्फुल डिलेवरी नो डाउट देखे किस तरीके से गेंद टप्पा खाने के बाद ऑफ कटर होती हुई बले बास भाया पाटिल को थोड़ा सा परिशान करती युई और इस डॉट डिलेवरी के साथ पहली ओवर की समाथी और पहली ओवर की समाथी के बाद टीम धाने ग्रामिन का स्कोर दर्शाता हुआ ग्यारा रन दो विक्टो के नुकसान के बाद बिल्कुल इस प्रतियोगीता में एक इत्यास रचा है फाइनल डे में वो कुल मिलाकर लगबग छे कॉमेंटेटर्स की गिंती है और मैचस है चे और छे मैचस में छे कॉमेंटेटर सलूट है टीम श्री राम फाउंडेशन की पूरी टीम को कि उनका जो सपना है वो साकार ज़रूर होता हुआ गेंबाजी की कमान पर इस वक्तर सैफ को बुलाया गया है पावर प्ले नमबर टू का ओर लेकर पहली गेंट इस इस अ ब्यूटिफुल स्टोग गेंट को खेल दिया है सोताला स्वीपर कवर बाउंड लाइंचा बाहरा फटका सजवलाया नरेंद्र चाब बाट मधुन चारदा वहता है अक्शन रिप्ले साइफ अंगल ने दाकोला जा तो काई फटका होता टाइमिंग लाज जवाब हैंड नाइक कोडिनेशन को संगला है अनि हे फटके त्यास वहला तुम्ही सदूश रखता असवाट ते की डगाउट मधुन सेट हो नाला नरेंद्र धवाब बेतिल चार ब्यूटिफुल स्टोग बाई नरेंद्र भारती नाडे नेक्स बॉल फिर सेख बाद सैफ लेकर सज्जे होते हुए आउट अपस्टम थी एगेन इस इस अ ब्यूटिफुल डिलिवरी हलके आतों से गेन को लॉफ्ट करने की कोशिश की शॉट मिट उफ पर गेन को जब तक के फिल्ड किया जाता एक रन चेहल कदमी करते हुए लेकर से दुरुट होने सा प्रेतन होता सैफ सा पहले दोन बॉल सांगले टप्पे वर तैने टाकलेत पर तो एक सवकार आले यह ओवर मदे टीम ची दाव संके सोड़ा सेकेंड ओवर साख सद्या प्रगडी पता और नमूच अशक अतला एक जीबिशन साबना तुमी पाहत लेकिन गेंद पहुची है इस वक्त थर्ड मैन रीजन में कहा जाता है ना कि गेंद को खेलना चारहे थे काशी और गेंद पहुची है वाशी लेकिन यहाँ पर तोड़ा सची है वाशी और गेंद पहुची है लेकिन पहुची है वाशी और गेंद पहुची है वाशी और गेंद पर्फेक्ट थे तो शायद यहाँ पर नस्दिकी मामला हो सकता था संगला ओपड्राय होता अनि ते उड़स दरजेदार शेत्रक्षन तीदे पहला मला होता लेफ्टी शेत्रक्षक का अनि विशेश मंजे तेच्छा डावे हाता मदे बॉल गेला इस्टियाक अनि तेच्छ मोडे संगला थो तेच्छा करण तो थोड़सा बोलर कड़ून दूर होता नि तेच्छा फाइदा मैला बैटर ला नरेंद रचा खाते मदे सिंगल जाते टीम चिदावसं के आटपरा ओवर नंबर दों साखे प्रगदी पतावर प्रोजेक्टे स्कोर चोपन दाखो तो तेच्छा पिक्षे जास्त करावे लागतिल करना प्रेक्षेनिया साबनाय ठाने अनि मुम्रा मदे बिल्कुल करन रिंडरेट की अगर बात करें तो बिल्कुल 10.80 की और से इस वक्त बल्लेबाजी जारी है जरूर इस बार देके वारियेशन किया जरूर बड़े हिट के लिए मजबूर किया था बल्लेबाज ने बाट को पहले स्विंग किया और गें पीछे से डिलेवर होती वी संगला बॉल संगला बॉल संगला टप्यावर अनि विशेश मंझे मांक्षा बॉल चा तुलने मदे गती तोड़ी शी कमी के लिए थी फिं प्योग किया था गें को स्रिफ मोड दिया था शौट स्क्वार लेग पर गें को फिल किया गया एक रन एक रन से जादा कुछ नहीं ओर की हुई ए समाप्ती कुल मिला कर दो ओरो की समाप्ती के बाद पहले बल्ले बाजी करती हुई ठाना ग्रामीन टीम का स्कोर उनीस रन विक्टो के नुक्सान के बाद श्रिमान वासुदेवजी भौिर सबहन सा देखल शुभाग मन जल पाद विशुआ लाए बढ़ों का खेल समाप्त हुआ है उन्नीस रन दो विक्टो के नुक्सान के बाद अपने स्पेल का दूसरा ओर लेकर आम गेंदा सलमान और टीम के यह बहुत महत्पूर्ण ओवर रहेगा इस माच का अपने बॉलिंग मार्क पर सज्य होंगे पॉस जीतने के बाद जिस तरीके से टीम मुम्रा के कैप्टन जावेद कुरेशी ने पहले फिल्डिंग करने का निर्ने लिया था अब तलक के उनके उनके जो गेंबाज हैं वो तोड़े से खरे साबित नजर आते हुए और सटिक ल में कनवर्ड होती भी नजर आई एक रन के लिए निकले हैं और सिंगल रन यहां पर कंप्रीट किया है एक रन एक रन से जाधा कुछ नहीं संगल ब्रह्मास्र इदिवा परले पहिला अस बॉल थोड़ा सा फुलर लेंसा अनि विशेश मंजे ओर द विकेट ने फ्लाइड देता सतना यॉर्कर टाकले भायाला भायाला थोड़ा सा शांत ठेवले यह मैच मदे करन पास बॉल तो आता मरेंद खेला है पास बॉल मदे डमखम अनाय चासल टीम ठाने ला बिल्कुल इस वक्त टार्गेट की अगर बात करे तो लगवक 50 प्लस अगर करती है टीम तो एक अच्छा स्कोर माना जाएगा वारियेशन किया था टपा खाने के बाद गेंड में गती के साथ तोड़ा सा उच्छाल का तड़का देखने म मिला और यहां पर यह गेंड रही जरू डॉट के रूप में संगला बॉल संगला लेक कट राइटी बैटर साथी पढला नंतर बाहर निगाला नी विशेश मंझे उंची संगली घेतली कट करना अपर कट होता है फलंदास नरेंद्र चा परदू बीट होता है अगली लेक कटर साप रहतना बैक अप दा हैंड लगेज पीक केला पीक केला नंतर टिक केला बॉल ला पाठव ला सीमा रिशा पलिकडे मिडविकेट बांडर लाइन जा दीशे ने काई पूल सा फटका होता परफेक्ट मिडल अप दे बैट बैट चा मधो मध स्वीट साउंड हा जो आवाज है तो हावाज कदीश गोलन दा जला आवड़त नहीं पर तु परिक्षे कना नी बैटरला नहीं जावड तो काई चपराक लगे उली मिडविकेट ला शटका रहे तो ये टीमची दाव संके 26 27 बिलकुल अब स्कोर थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजरा आ रहा है नेक्स बॉल इस बार ये अच्छी गेंती वाइडी शॉकर गें को रखना चाह रहे थे सिंगल रन के लिए निकले हैं एक रन जरू कम्प्लीट किया तोड़ी सी मिस्ट विल्डिंग डीप लॉंग ऑफ पर जो खिलाडी थे उनसा चूप कुई और उसका परिनाम ये दोरन मक्षा शटकाराचा हाँ दबाव है शटकार आलन अंतर फिल्डर वर देखिल दबाव ये तो ही तेस फश्ट दीस लेकान दोन धावा मिलाला जीते एक दाव होती नरिद्रत सांगला खेतो है तेरा धावा तैने के लिए सहा बॉल तैने फेस के लिए मंजेस का तर दोनशे चा वर्थ ऐसा बैटिंग स्ट्राइक रेट है टीम ची दाव संग क्या है 26 ओवर नंबर तीन सा खेल प्रगदी पता है वर सल्मान फिर से एक बार इस बार ये तेज तर्रार गें थी इनर एज लगा है कूपसुरत कैच बंटी ने जोके विक्टो के पीछे तैनाथ है उन् लाइक कॉमेंटेटर कर सासा बनुशक्तो नरेंद्र चांगलाच खेलत होता ये चा मदे तीड मातर शंका नाई है परन्तु शेवटी विकेट प्राप्त के लिए सल्मान ने पैट ची आत्मदी कड़ा गे तसना विकेट की पर समीक उत्तु करें चांगले इस्टी रक्षन बंटीट सा पहला मला अडि ते 28 ला तीन अशी परिसिते सद्या तर इठाने ग्रामी निया संगा ची बिल्कुल सल्मान की गेन बाजी पर अगर नजर डाले हैं तो बिल्कुल उन्होंने 1.5 गेंदे अब तलक के की हैं और लगबग तीन विक्टे उन्होंने ही चटकाई है और 20 रन जरू घरची हैं थोड़ा सा महंगा ओवर माना जाएगा लेकिन क्या कमबैक किया है अच्छी कमबैक के साथ साथ विक्टो को भी चटकाने में शक्षम और कामियाब रहे अब न्यू बैटर के रूप में अब देख सकते हम इस वक्त बल्लेबाजी की कमान पर जी तू शिल्के अच्छ दर्मान शुबाग मनों तो भारती जंता पार्टी अध्यक्ष कासर वड़रवली गोड मंदर ओला माजी बड़ा चे भारती जंता पार्टी चटक्ष सन्वाने श्रिमान हेमंची मात्रे सावन से देख लिए शुबाग मन ताना देख लिए अपन दे कि दोनों ही किलाडियों के बीच तालमेल बिल्कुल नहीं सल्मान फॉलत्रों में कैच को बनाना चाह रहे थे वहाँ पर ओमकार पाटील मौझूद थे लेकिन कॉल नहीं दिया उसके कारण ये कैच हुआ है जरूर जरूर ड्रॉप एक संधी निरबान जाले होती आनि त्या संधी छोना करता आलील नाई है बाट ची वर्चि कलाग हेतले अनतर दोन शित्रक्षक होते है अदी मराठी मदे एक संगली मन है कि दोगात तीसरा सगर विसरा हाँ बॉल होता तीसरा दोगान मद यानि दिते एक जेल सुटला है और दोन शित्रक्षक ओमकार पाटी लणी ते चा बरुवर सलमान चा मद यहां जेल बढ़तो है नित अचा फाइदा हो तो यह बैटिंग करना रे स्पेल हुआ है समापता सलमान की अगर गेनबाजी की चल्चा की जाए कुनाल तो देख सकते हैं दो ओरो में 21 देकर तीन बहुत ही बड़े विकेट हासिल किया है जिस तरीके से अयूब शेक प्रिते जोशी और साथी साथ नरेंद्र भारती जैसे यह तीनों ही दिगज हीटर बैट्समन का इन्होंने विकेट जरूर प्राप किया है हीटर बैट्समन बहु बली के रूप में इनकी पहचान है गेन को जरूर खेलना चारहे थे बड़े हिट में कनवर्ड करना चारहे थे प्रॉपर टाइमिंग नहीं कर पाए गेन जरूर इनर एज लेकर थर्ड मैन जोन पर कनवर्ड हुई थी लेकिन थर्ड स्लिपर जब ज करता यार फिर सेख बार फिर सेख बार वही लाइन वही लेंथ वही कॉलेटी टपा खाने के बार थोड़ी सी लेकटर होती हुए गेंद बल्लेबास को बीट करती हुए गेंद और यह रही डॉट डिलिवरी नाशनल लेकटरी टाकत सतना अम्रेश करता है तहला माइटी है राइटी बाटर जाएबला खेत हुए अपन डीप मदे स्वीपर कबर थेवला यानि अशा पर इसी लेकटर सा वापर तेने केला है और यहाथ संगला बॉल एक फ्लाइसलीप सतना डीप मदे स्वीपर कबर रस्तना संगला लेकटर अम्रेश करता है फिर से एक बार अम्रेश इस बार हल किया तो उसे कहला है सिंगर रन के लिए निकले है बिल्कुल फॉल थ्रो मेंगे इनको जब तर लग के फिल किया जा था एक रन यहाँ पर कंप्लीट किया है आखिरकार जीतु ने एक रन के लिए पाटी निला स्ट्राइकिंग इनला अन्न गर्जेश होता लिफ्ट हम सीमर जा विला लिफ्टी बैटर चा अगेंस्ट गुलोंदा जी करता थे एक एडवांटेज अस तो तो एडवांटेज उसला वलागेल वागवई चा भाया पाटी नला धावा करा वेला तिल ट और उनका साथ देते हुए वागविल के ये वाग भाया पाटिल सामना करेंगे अमरे श्यादो की अगली गेंद का बड़ा हिट लगाना चाह रहे थे प्रॉपर टाइमिंग नहीं कर पाए के इन धवा में है नो मैंस लैंड पे गेंगिरती हुई सिंगल रन कंप्लीट किय है और एक रन, एक रन से जाधा कुछ नहीं कुछ समय के लिए ऐसा लग रहा है कि गेंबाजु का बोल थोड़ा सा भारी नजर आता हुआ कुनाल इस वक्त है बॉल्ची लग बिल्कुल यह बहुत महत्वबून ओवर है इसमें रन जाधा से जाधा बनाने की कोशिश होगी जरूर आउट अप्स्टरम टपा थोड़ा सा बाहर की तरफ रखा था बिल्कुल बल्लेबाज थोड़ा सा शफल होकर विक्तो की गहराई में जाकर स्टोक को कनवर्ट करना चाह रहे थे लेकिन ये गेंद जरूर ओप्स्टरम के काफी जाधा बाहर अंपायर का इशारा आता हुआ वाइट बॉल अत्रिक रनो में ये एक रन शुमार होगा रनो की रन संक्या में थोड़ा सा इस वक्त बदलाओ होगा स्कोर जा पहुचा है 32 रन्स त अच्छी फिल्डिंग एक रन एक रन से जाधा कुछ नहीं इसके बाद का सेमी फाइनल मुकाबला आपको देखने मिलेगा दोनों ही टीम कैप्टन से मैं रिक्वेस्ट करूँगा आपको टॉस के लिए हमसे संपर्ग साथना है टीम 94 धानियू और स्री राम फाउंडेशन का सरवडवली पहला सेमी फाइनल का मुकाबला काटे की टककर कौन बनेगा अगले दौर में पहुचने वाली टीम कौन देगा चैंपियन का दावा आने वाली मैच में आपको जरूर देखने मिलेगा नेक्स बॉल अमरे शादो फिर से एक बार इस बार देखिए गेंद ट और एक रन, एक रन से जादा कुछ नहीं इस वक्त जिस तरीके से टॉट जीतने के बाद जावेत कुरिशी ने टॉस जीतने के बाद जो डिसेजन लिया था कि मैं गेंबाजी करना चाहूंगा मेरे पास गेंबाज अच्छे हैं और उन्होंने अपनी गेंबाजी की धार य सेफ ने संगली गोलंदा जी के लिए नित अच्छा मोड़े दबाव बनला है ठाने ग्रामीन या संगावर तो तीस दावा के लिए पर तो हे विस्तरून चालना ना है ठाने ग्रामीन टीम करें देखें संगले गोलंदा जैग फाइटिंग स्कोर निर्मान करा वाला गेल ओवर मदे दहा बारा धावा लिया तो नकीज पंचे चाइस अनि त्याजबर उबर पन्नाश्या आसपास दर टार्गेट सेट के लिए तो मैच ऑन राइट नो डाउट गेन बाजी की अगर बात करें तो फिर टाने ग्रामीन के पास भी काफी कातिलाना गेन बाज मौजू जाविद कुरेशी की अगर बात करें तो बिल्कुल इस तरीके से इनका इस सीजन में फॉर्म है काफी अच्छे फॉर्म में नजर आये हैं बिल्कुल रतन बुअ पाडिल चेशक में भी काफी अच्छी गिनबाजी का प्रदर्शन इस गिनबाज ने किया था और इस वक्त अपनी टीम मुम्रा के लिए अंतीम और आखरी ओर जिसे डेट ओर का जाता है मुंबाई की परिवाचा में इस ओर को तोड़ू फोड़ू ओर का जाता है वो ओर लेकर सज्जे होते हुए जावेत को रेशी प्रॉपर टाइमिंग किया है बड़ा हीट है पुल वांडर्फुल ब्यूटिफुल आंड सक्सेस्फुल जे ये रन के लिए सुझबूज भरी बल्लेबाजी अब यहां पर देखने मिलती हुए स्कोर्ट शालीस रन आउट अप्ड़ ओप्स्टम तेज तर रार गेन करने की चाहत दिशा से चूकते वे नजर आए अंपायर का इशारा आता हुआ वाइड बॉल अत्रिक रनों में इस वक्त एक रन य जावेद कुरेशी तेज तर्रार गेन बाजी के लिए मशूर है और उनकी पहली गेन का स्वागत छेरन के साथ जरूर किया इस बार देखे जोरदार अपील अपील को सुईकारा है मिडल स्रम पर पकड़े गया है लगता हुआ इस वक्त टीम ठानेक रामिन को एक और जावाला जटका याने भाया पाडिल इस गॉन पड़े टीम चिदाव संक्या एकके चाईस चार फलंदास बात बिल्कुल एकतालीस रनों पर चौता जटका लगा है लेकिन अब बल्लेबाजी की कमान पर आये हैं जिनोंने इस प्रतियोगीता में अपने गाउं के लिए प्रफोर्मेंस करते हुए राजबाई स्पोर्ट से मारियो का जाता है बिल्कुल मारियो इस स्वक्त बल्लेबाजी की कमान पर है और अपनी टीम के लिए जरूर रनों को बटन बटोलने के लिए बेजा गया है गेंदे बची हैं हिस्से में चार सामना करेंगे जावित कूरेशी की अगली केन का तेस्तरार गेंबाज मुम् तीन हाव सेंचूरी का किर्थेमान अब तर लग के रच चुके हैं ये खिलाडी इनर एज लगा है और बैक टू बैक लगता हुआ टीम ठाने ग्रामिन को एक और बड़ा वाला जटका ये टीम करूंद घरत अस्तना अर्दश तक नोंदवलो तो मात्र शुन्या वर परतला है एक्के चाहिसला पात्स टीम ठाने ग्रामिन मुम्रा चागेंस घरत अस्तना अजू नहीं या ओवर मदे तीन बॉल सा खेशील लग अना हैट्रिक ये दूसरे गेंबास बनेंगे ये देखने वाली बात होगी जरूरी क्यूंके अब तलक के वरुन जोके वेदान्त 11 गंसोली टीम के हैं उनके नाम ये हैट्रिक जरूर रही है अरुन के नाम ये हैट्रिक का किरतेमान रहा है क्या जावेद कुरेशी उस ही नक्षे कदम पर चलते हुए नजर आएंगे ये देखने वाली बात होगी जरूरी इसके बाद का मुकाबला टीम 94 धानू वर्सेज श्री राम फाउंडेशन का सरवड़ोली दोनोई टीम कैप्टन से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको टॉस के लिए हमारे टॉस बॉ आप रह पाएंगे इस बार ये बड़ा हीट लगाने की कोशिश आकाश की केन को केला है डीप लॉंग ओन रीजन में सिंगल रन एक रन एक रन एक रन से जादा कुछ नहीं लेकिन तो देखिए काफी पता दूंटा हुआ ये तो 22 के रूप में बिलकुल एक्स्रा के में ये जरूर रन मिलता हुआ आउलिया के लिए प्राइज मनी है 1,000 रूपीज सदीब जी पादिल साहिप की तरफ से अगर उन्होंने एक सिक्स जड़ा तो एक हजार रूपे की कैश इनामीराशी आकाश को जरूर प्रदान की जाएगी क्या ये इनामीराशी के बनेंगे शॉट बिड़ॉफ पर 38 सरकल में सलमान तैना थे अच्छी फिल्डिंग का प्रदर्शन एक रन एक रन से जादा कुछ नजर नहीं आता हुआ चिराम फाउंडेशन टीम कैप्टन रोशन ठाकूर आचुके हैं वेलकम रोशन आपके ही प्रतिकुगिता में आपका हर्दिक सौगत है उसी तरीके से वे धानियू 40 94 धानियू टीम कैप्टन आपको भी संपर के साथ ना है एक गिन का खेल अभी भी शेश है उसके बाद हम टॉस की प्रक्रिया यहां पर ताबर तो पर जरूर पूरी करेंगे जावित कूरेशी फिर से एक बार निकल पड़े हैं सामन एक नहीं था वहाँ पर दोड़ कर दो रन पूरे किये हैं इसी के साथ पहली पारी की हुई है समाप्थी पहली पारी में पहले बल्ले बाजी करते हुए टीम ठाने ग्रामी ने बनाय है 46 रन टार्गेट रखा गया है 47 रनो का देखते हैं यह 47 रनो का टार्गेट यहां पर सेयोगी कोमेंटेटर विशाल वहां पर मौजूद रहेंगे ओवर टू विशाल अनिल जी विजितकर सावान से देकर आगमन अपला विखेल हार दिक सबागता है टॉस अपन करिया सेमी फानल सन्मानियो उदेजी राथोड सावान अमें विडेंदी करतो अपन वास्पडा वरतिया अपला हार देक सबागत क्या हता लुख Гा बास विभे जब होरा दोने हो कि कि देकर रिध मेरी कि ay oh कि अबन टॉस करना रहुत सेमी फाइनल ची माच्री राम फॉंडेशन टीम अगेंस टीम अपली आला धानियों ही लड़त पाहरा मिला सावांचा शुबर सामने करिया टॉस कॉल कोना चैसल देशांगाई साहे कॉल सेल टीम धानियों साश्री राम फॉंडेशन शी मागने आहे सावांचा शुबर से टॉस कि लास तो अनि कमल आला मचे टॉस टीम शुराम फॉंडेशन टीम ने जिंगला सबना में तेसल आपन सन्मान पूर्वक वास्पीडाबरती सानबन वाईस आहे अंचे समय जूड प्रामने दूशे मानज़मेंट राही गिली सहा रातिर कशा प्रामने गिली अणि जाही विक्ति मातो ने अपड़ी साटी सगारिय किल तांश आचा सटी का मंगशिल खरतर महीं पहला नवperformance अथितर सांत है वन चीछ सबताए, टॉर्ण ह्या चङाकर तॉर्णामेंट आए, अ कि अगरतर हुआ या फshe करूं तर पाच्चे वर्षी काई नविन करते हैं तर त्या सथी आमी डिसाइड केले किन एक नाइट परदा आपन करूया करनकि आमचा गोडवंदर विभागा मादे एकच नाइट चिस परदा होदे तीम हैं जे नरे सब्सक्राइड करते हैं तर त्यांचा सर्क एक तैनना टकर देने साथी आमी एही नाइट चिस परदा आपन के लिए अधा टॉस जिंगला या निरनेक माच मदे निरने क्या असना रहा है फिल्डिंग करना फिल्डिंग करना है तैनी कशाप्रकर या प्लांस थिल्या माच प्राइट नासे लणी भुमुल्य गुल्लमंदाज या माच सेडिकोन असतिल्ड घरतर आमचा टीम मदे चार गॉलंदाज है मला चारी गॉलंदा जनवर्ती विश्वास है किरन आहे नितिन आहे मनिश आहे प्रनय आहे आनी चारी गॉलंदाज करना मला चांगले अपेक्स धन्यवाद धन्यवाद सेड़ यानसा अवास तुमें आहेकलाथ अनि आता मैच कले वळूया लक्षे या टार्गेट सेड्स आले 47 सत्य चाईज धावांचा लक्षेचा पाटलाग करेचे 47 सत्य चाईज धावा अंपायर चा निरने यहीला ता अंपायर तपास नी करतायत शेत्रक्षक कशे सजवुलेत, किती सजवुलेत, कार मरपूर विलेल आस अस्त की प्रिक्षी ने मैच मद एका दया मैस बारा-बारा शेत्रक्षक देखेले ग्राउंड वर उतरतात, मंग नंतर एका दयाला भायर काड़ावला आखता, पर तो इथे तेननी पाहिल, आल सेट, अंपर सिग्निल मैस डार पहिला बाल, पहिला जबाल काय पढ़ला आने सजव चालन विकेट कीपर चाता मदे, लाइन सअंगली होती है आदर्शी, मी मखाची देखेल उल्लेक टेला होता कि गोलनदा जीत सअंगली है, लेफ्टाम राउंड विकेट ने पढ़ला नंतर हल का सब बाहर काड़ला, लेफटी बैटर साटी, मंजेश का है, अंगल चा चांगला वापर करतो है, राउंड विकेट ने बाहर बॉल काड़तो है, आधर्श, आधर्श एट्टी, पहिला बॉल बरुबर्ट आकला इस्टियक साडी, दुसरा बॉल हवेता है, कवर पॉइंट, तीस्याड वर्तुरा चाहत मदे कोंती चूक होता न दिसत नहीं है, प्रसात तांडेल ने हाँ जेल टिपला है, पलन दस बाद, इस्ट्या काउट, पहिला धक्का श्री राम फाउंडेशन से आयोजन नमो चशक तुमी पहता है, इंस्रेट आउट खेहिनाचा प्रहतन होता, बैट ची वर्ची कडा, घेतली एक सांगला जेल टिपला है, श्री राम शेट ठाकूर यांची ही स्पर्दा है, श्री राम फाउंडेशन चा वतिने आयोजित क श्री राम शेट ठाकूर यांच कार्य या परिसरा मदे नहिमीच उलेकनी राहीला है, वेगवेगले उपकरम ते नहिमीच राबोत आलेला है, सर्वात मोठी रांगोल यानी किलेस पर्दा तैंची जस्ते गोडबंद रोड परिसरा मदे, आरोग्य शिबरे अनेक तन्नी अभियान तैनी गेतेला है, शाष्तन आपले दारी अनेक अभियान तैंचा माद्ने मात उन राबोवने तालेला है, समशान भूमित गेले 18 वर्ष ते लाकूड सेवा विना मुल्य पूरवता है, मनपानी पोलीस प्रशासन प्रसंगी नागरिकांची नेहिमीच तैनी केलीले आहे, सोसाइटी तीले विविद्ध समसांचे निराकरन वत आचा सातते ने पाट पूरवा करनार या परिसरात लेहे नेतरूत हुआ नि माक्षास महिने मदे श्री राम कथेच वैप कायो जन तैन्चा माध्यमा तुन करना ताला होता असा आपला हकाचा आपला जवर्शा मानुस बंजे श्री राम शेट ठाकूर यंची ही स्परदा तुमी पाहता है अनकीन एक चंगला टप्या वर्शा बॉल आता राइटी बैटर आला है कलपेश तैचा विरुद्ध देखिला बरोबर लाइन अनी लेंच चंगला वापर लेक कटर करता स्तना बॉलला बाहर काडले डॉट बॉल टाकला है आदर्स काउतु कोईला पाई जया आदर्स शिट्टी पहिला ओवर मदे जागास दिलीली नाई ये बैटर ला तीन सलक डॉट बॉल एक हात इते सुटला है बैट पासोना नित उपरेंदा ता पाउया धावा किती एते बॉल चाला है लोंग लेगला एक दाव कंप्रीड होते दुसरा धावेचा प्रहत्न दोन धावा आड होतिल ड्रीम 11 माजी वाडा टीम मदे तो जा वेला खेतो त्याहे वेला तीज भेदकता नियंतरन गोलन दाजी इतला पाहला मेतानिया आता तर तो प्रेक्षेनिया मैच मदे खेत असतना पहिलाच ओवर मदे थोड़से शांत ठेवले तैने मुम्रा चा पैटर ला कलपेश्या खाते मदे दोन धावा जातिल टीम ची दावसें के चार बॉल चा समाप्ती नंतर दोन धावा एक विकेट सत्ते टाई सेलक्ष अनि कीने एक वेलाच सांगला बाउंस प्राप्त केले परंदु यावेला लाइन पहातायत पंच अनि त्या नंतर सांगतायत कि हा डॉट बॉल है सांगली कामगीरी पहिले फलंदा जा आउटसेट ऑप्स्टम शेफल जाला तैचा नंतर तैने ओलकला की लेक्स टंपोर जाउन कट करनाचा प्रेत नो तानी हेच अंपायर ने ओलकला आद डॉट बॉला पाच बॉल चा खेश संपलाय आनि ते शेवट सा पुनायक दा टर्न अनि बाउंस प्राप्ते केला ओवर ची समाप्तियो ते पहिला शटकाता ठाने टीम साटी राहिले संगला आदर शेटी ने धावा खर्चे केला आद फक्त दोन पहिला शटका पन पहिला आदर सब ते ची हाइलाइट सद्या तुम्चा स्क्रीन वर पहिला में ते संगले लेक कटर तैने टाकलेद विशेश मंजे राइटी बैटर चा अगेंस्ट आजो एक फटका पहिला आला होता ती ते बैट हाता तुन निसर्टली होती और ते चान संगले प्राप्त केले खांदया चे लेवल ने थोड़े शे उसरी घेद बॉल गेले विकेट कीपर चाहता मदे पहिला ओवर चा खेले संपला है पहिला ओवर चा समाप्तिन अंतर स्कोर बढ़ो रापलेला धाबा पहला में ते दोन फलन दाज बात चाला एक काई टेलीका करता है जी टीसी चे मेंबर्स शी रामशेट ठाकूर यंची हिस पर्दा नमो चशक अखंड भारत बर नमो चशक आची बांदी आली सद्या सुरू आहे बारतिया जंता पार्टी चे सांगले समास सेवक आहे त शी रामशेट ठाकूर संजीव जी नाइक साहिब देखिली जी उपस्तित राउन गेले आहे त आमचा नविमबै चे भागी विदा ते लोक ने ते गने जी नाइक साहिब यंचे चिरंजीव निरंजन जी डाउकरे साहिब उपस्तित राउन गेले मगाशी आमदार साहिब देखिली ते आगमन जालो होता संजे जी केलकर साहिब देखिली ते उपस्तित जाले होते पहला शड़क संपले पहला शड़का जा समाप्तिन अंतर दोन धाबा लोकवन साथी सदा धावु निना रहे वेक्ती मत्व श्रामशे ठाकूर यंची हिस परदा नमो चशक 2024 तुमी अनुभा होता है क्रिकेट सा माहा संग्रामानी मगाशी तेन सा चिरंजू मगाशी बोलला कि पास्वा परवा मदे काहितरी वेगल क्रणाचा प्रेतन तेन चकडून जाला है शॉट बाल पूल केला है फटका संगला है डीप मदे फिल्डर थेवला है एकस दाव मेरिताना देसेल फलंदाज बंटी चा खाता उगणला जाई टीम ची दावसन के तीन बिल्कुल बंटी को इस वक्त जरूर प्रेशर में बल्ले बाजी करनी होगी क्योंके पहली ओवर में महस दोरन क्या काबिले तारीफ गेन बाजी की पहले ओवर के गेन बाज आदर्श पुर्वक गेन बाजी उनकी जरूर देखने मिली थी नो डाउट संबर्ग हुआ गेन कनवर्ड हुई डिकलेस जोन में प्रोपर टाइमिंग से चूकते वे नजर आने है इस वक्त कलपेश अनि लेंज देखिल अपन पहली गोलन दाजेची तर सतते नें पायावर टार्गेट केले जागा दैची नाई है हाँ वीचर है गोलन दाजेचा अयूब पुरसा बॉल यावलमातर जाका मयाली बॉल हवेच खेला है मिडवी के टला कोनिस नाई है बॉल जाल टपागेट सीमा रिशा पलिकडे पंचांचा इशरा नमो चशक सवकार ब्यूडिवल स्टोक ब्यूडिवल स्टोक बिल्कुल पैरो पे डाली गए गेन थी प्रॉपर टाइमिंग किया गेन को जरूर स्विंग किया बले के साथ और गेन वन बाउंस आउट ऑफ दपार्क ये अच्छा स्टोक है इस चारन के साथ रनों में भी थोड़ा सा बदला हो जरूर देखने मिलेगा एक आशावरी उमीद इस चौकी के साथ जागी है जरूर टीम मुम्रा की प्रेक्षक आँची मांदी आली प्रेक्षक मोठे संकेन आलेद पार्किंग प्लोट पुर्णपने प्रेक्षक आँची मांदी आलेद प्रेक्षक आज़ू बाजू ला प्रतिक ठीका नहीं पाहला मिलेद आज शेवट सा दिवस है शेवट ची रात रहे यहाँ वेला चेंज ऑप पेस गती तोड़ी शी कमी के लिए कट्रचा सांगला वापर के लाए अयूप कड़ून इत प्रेक्षाल और कट का जो मिश्रन था उसका बैनिविट हुआ और गेंद रही इस वक्तर सुरक्षे डॉट के रूप में बिल्कुल देख सकते हैं कि स्क्रीन पर आपके फूलन गें थी बल्ले को ताकत के साथ सुइंग किया था प्रॉपर मिडल स्टंप पर पकड़े गए और लेग बिफोर के रूप में विकेट का हुआ है बदंग लगता हुआ इस वक्तर टीम मुम्रा को ये बड़ा जटका कलपेश के रूप में अईउपशेक गोलंदा जी करतास्त नहीं महत्वाची विकेट ओर दे विकेट ने हाँ बॉल टाकला है अनि मिडल लेक स्टीक वर बॉल लागलास्त तेचा मुले ओर दे विकेट ने हाँ निरने योग ये अंपायर चा अनि ये आमचे मान्यवर दमों चाशका मदे अपले सर्वांच सहर्च स्वागत स्री राम फामडेशन आयोजीत भव्य नाइट क्रिकेट सा महासंगराम सर्वानिय राजंदर जी पाडल साहेब सिवसिने चे विवाग प्रभुका है जे माहराष्ट साहेब अपले सहर्च स्वागत जी टी सीवर हे टेली कास्ट केले जाता है आयोजग का पन पहातो है यस परदेचे शीरामशेट ठाकूर साहे प्रत्यक माननेवरांच यतोचित मानपान तैंचा मादनेबाद उन केला गेला है अनि हेजे कुटुमबै क्रिकेट सी प्रेरीत है तैंचे दोनी मुलत जर पाहिले तर क्रिकेट सी प्रेरना घेऊन यस परेतन करता है अनि प्रत्यक सरावर एक वेगली ख्याती निर्मान केले शीरामशेट ठाकूर याननी वेगवगला पक्षतले तैंचे जवर्चे घरिष्ट मित्रा है ये चमदे शंकास नाही है अनि मानसाने तसाज असाव जनन संपर्ग देंचा दांगा है ओ बॉल सा बिल्कुल गेन को बिल्कुल नहीं समझ पाये थे रीड नहीं कर पाये थे बिल्कुल शॉट पीच गेन थी उसके बाद तोड़ा सा लैक कटर का जो तड़का था उससे गेन को बीट कराने में सुरक्षित रहे गेन बाज यहां पर अयूब शेक इस शेतर में पहली बार श् उवर जालियें उवर ची ओते समाथी दोन उर साखे इस संपले है दोन उर चा समाथिन अंदर धावा एक जल्यात आट दोन फलं दाज बाद ओबल सा बिल्य्या पहल्या बौल वर सिंगल सेक़े बाल वर सींगल थर्ड बाल्ल साउकार चौता बाल डॉट पाचस बाल वर व अट्रा बॉल मदे एकों चारीज दावंची आवश्यक्ता है अट्रा बॉल एकोंच आईसरन रिक्वार रन्रेट तेरा तेरा चा सरसरने बाटिंग करा विलागेल आसी पूर्प बंटीला शम्ता आहे सैप कड़े देखेल पाटनर्शिप बिल्ड करा विलागेल परतु काई गोलंद जी राईलिया आयूपची माक्चा ओवर मदे तने ध हावागरच केले फक्त सहा एक विकेट मिलावलिया आधर स्रेट्टी ओवर नंबर तीन मदे वैक्तिक दूसरा नी संगक्रों तीसर शडगी दे टाकता न दिसल ठाने विरुद्ध मूम्रासा प्रेक्षणी ये साम्ना तुम्चे भेटिला रंगत अस्ताना येस बर्देच चांगली राहिली तेचा अगुदर्च हे पहीला शडग दाकावला जाते आधर शेट्टी च जने फाव प्ले मदे चांगली गोलंदाजी दाकावलिये तो चाता गोलंदाजी साड़ी बैक्फुड ला जात अस्ताना कट केला है पॉइंट ला फिल्डर आहे जेल तेचा हातात विसा उला है संगला जेल तेचे सुशान्त मुकादम कड़ून फलंदाज बाद बैतरीन कैच नो डाउट देख सकते हैं थोड़ा सा विक्टो की गहराई में जाकर शरीर से दूर स्टोक को कनवर्ट करना चाह रहे थे पॉइंट रीजन पर शुशान मुकादम जैसे होनाहार के लाड़ी मौजूद थे खूपसुरू सक्याच पकड़ा है विक्ट का हुआ है बदंग कुणाल मैं जरूर बताना चाहूँगा कि इस शेतर में पहली बार इस तरीके का एक्जिबिशन मैच रखा गया है और ये श्रिफ और स्रिफ श्री राम फाउंडेशन प्रेजेंट नमुच अशक में आपको देखने मिल रहा है प्लानिंग की थी कि एक ऐसा एक्जिबिशन मैच रखना है जिसमें दर्शकों का इंटेइनमेंट भरपूर हो और वाकई में ये इंटेइनमेंट से भरपूर ये मैच इस वक्त अन है संगल नाव वडिलानी प्रस्तापित केले मुलदेकल ख्रिकेटच शेत्रा मदे समाजीक शेत्रा मदे संगली भरारी येतिली अपक्शा ते करता है तैस मोले एक संगला प्रयत्न दांच अमाधनि माधुन करनेया तला एक बेगळा सामना, मुम्रा विरुद्ध ठाने ग्रामीन, अशी लड़त पहला में ते दोन ओवर नंदर तीसरा, ओवर चा पहिलाज बॉल और विकेट में आदर शेट्टी ला, आदर शेट्टी चा बोलिंग जर विशलेशन तुमी पहिलादर देने, अत्ता परें ते फक् बिल्कुल पॉपिंग क्रीज जो कि देख सकते हैं, क्रीज के काफी जादा बाहर इनका पैर निकलता हुआ नजर आया, अंपायर ने इस गेन को नो करार दिया, शॉट पीज गेन थी, बल्ले को ताकत के साथ स्विंग किया था, अब बिल्कुल टॉप एज लगा और गेन कनवर्ड हुई इस वक्त डिकलेर जोन में, एकरन ये हमारे तमाम दर्शक जो इस मैच का आनंद लेने आये हैं, इस सरजमी पर, इस ग्राउन पर, इन सभी शॉट गर बेटे इंजॉए केर रहे हैं, उनका भी वेल्कम है, वेल्कम नमो चशक में, फ्रीट सा बॉल होता, फ्रीट चा बॉल बर देखिल जासता हानी जाली ली नहीं है, तत पुर वी एक धाउत रिते कंप्लेट केली गेले, पावी अमपर सा सिगनल काये तो है, मंगलबार शुरू जाला है, उदे सुट्टी चा दिवस नाई, ये तरी देखिल मोटे संकेने प्रेक्षक पाहला मेतात या स्पर्दे वर्च त्यांस प्रेम है, या प्रेक्षनी या सामना वर्च त्यांस प्रेम है, दोन विभागा मदे ही लड़ते है, मुम्रा मदून काले ठाने, ग्रामिन चे आजू-बाजू चा परिचरत ले गावात ले प्रेक्षकीते आले त्यांस सर्वांस सहर्श असवागते, श्री राम फामडेशन सा आयोजन श्री राम शेठाकूर यांची ही सपर्दा, आता आं टीम टप्या मदे आलिये, टॉस अले सेमी फाइन की जरुवत है टीम मुम्रा को ये मैच जीतने के लिए, आहिस्ते आहिस्ते ये मैच रोमांचक सिती में कनवर्ड होता हुआ, टेंचन में लाता हुआ, दूविदा में खडा करता हुआ जरूर टीम मुम्रा को बाउंट्री जवाडवा विलागतील, धावान परेंत पोट साइच असल तर शटकार साउकार मारा विलागतील बाट सा स्विंग सांगला है, परन्तु बॉल देखिल तोड़ सा बाहर वलन गिना रहुता, तेचमोले अंपार सा इशर है, तो हाट डॉट बॉल असल संगली गोलंदा जी पढ़ला है, नंतर संगलास बॉल बहला है बहुत ही बड़िया गेन बाजी कर रहे है, सीम देखिए, बहुत ही बड़िया सीम के साथ गेन बाजी कर रहे है, और विक्टो का सही तरीके से यूज इस वक्त गेन बाज आदर्श के माध्यम से जरू देखने मिलता हुआ पुना एक दा तेच्चीतर एक ब्लाइंड स्ट्रोक खेने सा प्रेतनो ओंसाइड ला उड़ुआएचा होता, पुना एक दा कटर्चा वापर करतो है, आदर्शेट्टी, माक्चा ओवर चा तुल्ने मदे, या ओवर मदे जास्ती जास्ता कटर्चा वापर केला है पुना एक दा कमी गती, पुना एक दा कटर्चा वापर, पडला नंतर हल्क सा बाहर, अनिखिनिक डॉट बॉल, सलक तीस्तरा डॉट बॉल बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हम एक्शन रिपले देख रहे हैं, जिस तरीके से गेम दे डॉट हो रही है, वोही एक्शन, वोही एंगल, वोही लाइन, वोही लेंथ, कहते हैं न कि क्रिकेट में आपके फुटवर्क और मोबाइल में नेटवर्क ना हो, तो दुनों ही ची अना आधर शेट्टी या ओवर मदे, अधा शेवट सा बॉल चिल्लक कसेल, नो बॉल जर अले नस्ते तर कदाची दे, निर्दाव शटक देखील आलस्त, नो बॉल तैने टाकला धावा आले, पर तु तेच्छान अंतर जर पाईले तर कमाल गोलन्दाजीर आईलिये, पर अधर शेट्टी अपर तीन गोलन्दाजी आधर्शी, नाव आधर्श है, अनि गोलन्दाजी मदे तोच आधर्श, इते सिद्ध करत अस्ताना, सोतला सिद्ध केले, प्रसिद नक्की जाला है, ओवर ची ओते समाप्ती तीन ओर सा के संपला है, मुम्रा एलेवन या टीम ची विकेट का हुआ पतंग, उसके बाद यहाँ पर नो बॉल के उपर सिंगल रन जरूर आया, फिर उसके बाद यहाँ पर एक वाइट बॉल के रूप में गेंदर्ट जरूर डिलेवर की गई, सिंगल रन के लिए निकले थे, स्ट्राइक को रूट्रीट किया, और उसके साथ अब टीम मुम्रा नजर आ रही है दुवीदा में, क्योंकि गेंदे बची है, इससे में 12 और जीत के लिए 35 रनों की जरूरत, 12 गेंदे, 35 रन, यहाँ से अब पकड़ बना ली है टीम ठाने गरामिन ने आपने शुवास से, शुवास सर्वार गराई से लखी, लखन जादो, गती के महारती, तेस तर्रार गेंद बाज ओहो, कोलवर्ट अप्पेच सा बॉल होता, ओन साइड ला दीशा दीलिये, एक रनी ते कंप्लीट होईल, दुसरा धावेच सा प्रहत नहीते, सुरू जाला है, दोन धावा मिलितिल प्रिक्षगांचा माहिती सड्या अत्ता परिंत बरोबर वीज बॉल टाकून जालेत, आनी वीज बॉल पर की सउधा बॉल डॉट बॉल आलेत, तेच्छा वरून गोलंद जी किती धारदार राही लिये, टीम ठाने ग्रामींची बहुती लाज जवाब गेनबाजी, स्पेस्टी, इंप्रेस्फुल गेनबाजी आदरच ने की है, क्या शांदार गेनबाजी का प्रदर्शन किया? लखन सा हाई बॉल बरुबर टप्या वर अनि त्यान अंतर हीटिंग दरीप केज, मंजे इस बरुबर छाती चाप पिंजरेचा वेद गेनारा बॉल ठरलाए हाँ, डॉट बॉल एतुए बहुत ही डेंजर गेन थी, बिल्कुल शरीर पर डाली गेन थी, बले बाज अरफात इस गेन को रीड नहीं कर पाए और गेन शरी से जाड़क राई, डॉट के रूप में पुट सा बॉल, बॉल हवेता है, शेत्रक्ष के तोई मिड़ॉफ सा खाली, परन तो त्याला दिस लेलास नहीं है बॉल, आकाश होता, नाव आकाश है, आकाश तस पाद राईला तो, अनि बॉल देचा मागे गेला है, बिल्कुल थोड़ा सा फणी मूवेंट इस वक्त द के पीछे नजर आई. सोड़ा दावा जालात, निराश के लाज, सैपने विशेश मंजे, त्यानंतर कलपेश, अनि एक डॉट बॉल खेले, इस्टियाक, पहले दोन डॉट बॉल, सैपने साथ बॉल मदे फक्त एक के लिए, लास्ट बॉल, साथ बॉल मदे 31 धावां चा वश्रक्ता, या बॉल व सामना जीवन तठेवाईचा सेल, या बॉल वर एक मोटा फटका पाईजे मूमराई लिवनला, अन्य ता ठाने ग्रामीन संग वर्चर ठरता ना दिसेल, अप रिक्षिनी सामना जिंकने चे त्यारी मदे सध्यातरी, पर तु मोटा फटका जुनी येत नाई है, दुशकाल पड़लाई धावांचा सिंगल मेरिते दुसरा धावेचा प्रेतन दोन धावा मेरितिल, डबल बरुबर ओवर ची होते है, समाप्ती ओवर नंबर चार चाहे, इदे संप्लाई चार ओवर चा समाप्ती नंतर धावा जाले लेते, 21 अनि या ता शेवट्चे सहा बॉल चाहे शिल्लक केरी सहा बॉल मदे दावा करेचत 28, बिल्कुल 28 रनों की जरूरत है, बची वी छेगेंदे शेश्यव, छेगेंदे 28 रन, अब यहां से अटेकिंग, रूप अगर आपने धारन नहीं किया, तो फिर ये लक्ष आपके लिए बहुत दूर नज़र आएगा, समीकरण आपन पहात्व है, एरारे सहा बॉल चिल्लक केतानी, सहा बॉल मदे 28 रनों करेचत, परंतु लखन जादाउच, ये माक्च शडगी ते दाखोला जाते, जीटी सिकरून हा बॉल वगलता, चंगलीज गोलंदाजी केली है, तेने टपा, अचुकता, दिशा, नियंत संद्रन, अनुशासन, ये सर्व गोश्टी तनी दाखोलत, लास्टोर मदे, नितिनवाध्य, बॉलिंग माक्वर, 28 करेचत, पहिला बॉल कूप महत्वाच शासल, मैच्छी कडा, बॉल चल्ले, फ्लाइसलिप मदे, तेने सिंगल प्राप्त के लिए, अने अधर फक्त, एक पाज़ बॉल सा केशिनलेके, पाज़ बॉल मदे, 27 दावंच अवश्चत, परिक्षुनिय सामना बरदू, थोड़िशी निराशा केलिये, मुम्राइले लिवन्या टीम ने, बैटिंग जालेली नाईये, बॉलिंग सांगली केली बॉल हवेत है, फिल्डर येत्व है, जेल खाली, प्रेत्नत सांगला ने, बॉला कैच, काई जेल दिदे डिपला है, शेत्रक्षक होता, अयूब, चुक होनार नाही, अशा जेल साटी तर तो जानलात जातो, एक स्पेक्टेकुलर कैच, प्रिक्षकांचा टायन सा गजर, बलंदाज बात, सांगला जेल, काई जेल दिदे डिपला है, बाउंडरी रूफ वर, अगधी, बैलन्स करत अस्तना, स्ट्रेच्च केल सोताला, सांगला जेल दिदे संपन्न केला है, आदेश ठाकू, रमित भोईर, स्री सूरज जेवन्त दल्वी, इंचे बैनर सद्य तुम्ही पाता है, संजे तांडिल साहिब, रामचंदर जी भोईर दादा, जेश्ट नेते, संधी पलेले साहिब, संजे जी वागुले साहिब, एड अवकेटर निरंजन जी डावकरे साहिब, धेदे किला उपस्तित राहीले ओते, कोकन पदवीदर, मढदार संगाचा आमदार हैत, संभानी संझे जी केलकर साहिब, भेदे किली तो उपस्तित राहीले होते, आमदार आहेत, तीन टर dolphin आमदार, हैट्रिक आमदार, तेई ते जावेचा अगेंस्ट संजेजी केकर साहेब अपल्या अगरी समझाचा बुलंद आवाच केंद्री राच्यमंत्री पंचायत राच कबिल पाडिल साहेब डॉक्टर संजीजी नाइक साहेब इते नक्कीच उपस्तित होते शॉट बॉल हवेच खेला डीप मदे फिल्डर येतायत परन्टु नाही बॉल जाहिल बाउंडर लाइंचा बाहेर तिते थामला शेतरक्ष गयूप दामा मेदिल चार येतो येच सवकार अपचा रिकताता शिल्लक है एक ही श्रटकार सेकेंड इनिंग मदे आलेला नाही है जावेद उश्यरा ने काल हाँ प्रश्ण है अनकी नेक्डॉट बॉल तेच्च विरुद्ध नितिन बाइद्यच शेबट सा मौल शिल्लक लास्ट बॉल कैबिनेट मिनेस्टर रविंद्र जेच अवान साहेब अनकी शेबट साम्नाईते संपला है जिंकला है ठाने ग्रामीन 11 या संगाने पराबुत केले मुम्रा 11 या संगाला दोनी टीम हैंडशेक करेचा है हस्तांदोलन करेचा मैस समरी आपन पाहुया सेचारीस दावा केले पहला डावा मदे नरंद्रन केले 15 भायने केले 18 यूबने केले साथ जितेशने केले पात